दोस्तों, आज की इस वीडियो में HSSC group C and Haryana police के रिजल्ट से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट के ऊपर हम बात करने वाले हैं। सो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा। सो दोस्तों, कल मैंने HSSC group C and Haryana police के रिजल्ट को लेकर एक वीडियो बनाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने क्लियरली बोला था कि सभी लोग जो हैं वो आपके मज़े ले रहे हैं, कोई भी आपको सच्ची बात नहीं बता रहा है, झूठ बोल रहे हैं सभी लोग। और जो भी लोग आपको ये कह रहे हैं थंबनेल लगाकर यूट्यूब के ऊपर, बड़े-बड़े लोगों की मैं बात बता रहा हूं कि आपका रिजल्ट आज रात को 10 बजे आ जाएगा, बड़ा धमाका होने वाला है, कभी भी बम फूट सकता है, कभी भी सरकारी नौकरी मिल सकती है, वो यहाँ पर क्लियरली आपके माइंड के साथ और आपके इमोशंस के साथ खेल रहे हैं। और उस वीडियो के अंदर मैंने क्लियरली आपको ये बात भी बताई थी कि जब हमारे सीएम साहब हैं वो जब शपथ ले लेंगे उसके बाद ही आपकी जो भर्ती है उसका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आउट किया जाएगा। और उस समय में बहुत सारे लोग थे वो सहमत भी थे हमारी बात से, लेकिन बहुत सारे लोग सहमत भी नहीं थे। उनका कहना था कि जो रिजल्ट है वो कल रात को 10 बजे 11 बजे तक आ जाएगा। फिर लोगों का आज सुबह कहना है कि आज दोपहर के 12 बजे तक आ जाएगा। और मैं आज भी आपको क्लियरली ये बात बोल रहा हूँ कि जितने भी लोग जो आपको ये बोल रहे हैं कि अब धमाका होने वाला है, बम फटने वाला है, अब रिजल्ट आने वाला है, वो सिर्फ और सिर्फ आपसे झूठ बोल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके इमोशंस के साथ खेलकर अपना धंधा जो है उसको आगे यहाँ पर बढ़ा रहे हैं। क्योंकि इससे रिलेटेड एक प्रूफ भी आपको मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। देखिए, आज का ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस का दैनिक भास्कर नेशनल आपका न्यूज़पेपर है, उसके अंदर जो है एक न्यूज आई है, आयोग ने नवंबर दिसंबर में सीईटी को लेकर शुरू की तैयारी। यानी कि सबसे पहली अपडेट तो ये आ रही है कि न्यू सीईटी जो है वो आपका न्यू नवंबर दिसंबर में जो है वो आपका कंडक्ट करवाया जा सकता है। ठीक है, सरकार के गठन के साथ ही पच्चीस हजार पाँच सौ बासठ पदों पर भर्तियां पूरी करने की योजना, यानी कि सरकार के गठन के साथ ही, जैसे ही सरकार का गठन होगा उसी के साथ ही पच्चीस हजार पाँच सौ बासठ पदों के ऊपर आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है उसको यहाँ पर पूरा करवाया जाएगा। प्रदेश के हजारों युवाओं के लिए अच्छी खबर है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी हरियाणा पुलिस के पच्चीस हजार पाँच सौ बासठ हजार पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया को लेकर होमवर्क पूरा कर लिया है। यानी कि जो रिजल्ट है वो आपका बिल्कुल रेडी, रेडी टू अनाउंस है, यानी कि कभी भी आउट किया जा सकता है। आयोग पिछले कई माह से तैयारी में जुटा हुआ है। एचएससी के चेयरमैन एडवोकेट हिम्मत सिंह के अनुसार आयोग की तैयारी पूरी है। इस भर्ती के लिए पोर्टल खोला गया था जिसमें युवा प्रेफ-, प्रेफरेंस दे चुके हैं। यह भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद विभागों से और भी पदों, अ, अ, पदों की डिमांड मांगी जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर प्रेफरेंस की बात कही गई है कि प्रेफरेंस मांगी गई थी और यह प्रक्रिया, भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद विभागों से और भी जो आपके हैं उनकी डिमांड यहाँ पर मांगी जाएगी पदों की। अब देखिएगा, नायब सैनी ने चुनाव से पहले कहा था, जो हमारे सीएम थे उन्होंने कहा था वे शपथ के साथ ही युवाओं को पहली कलम में जॉब देंगे, यानी कि शपथ लेने के साथ ही वो जो पहली कलम है उसके साथ युवाओं को जॉब देंगे। और सेम बात, सेम टू सेम बात आपको मैंने कल जो वीडियो है उसमें बनाई थी, बताई थी, और आप उसकी क्लिप यहाँ पर सुन भी सकते हैं।
अक्टूबर को आपका जो कार्यक्रम है ये शपथ ग्रहण का यहाँ पर होने वाला है। सो आप यहाँ पर ये मान लीजिए 11 से लेकर 15, यानी कि 5 दिन का समय आप मान के चलिए जी, 5 डेज का समय आप मान कर चलिए। इन 5 दिनों के अंदर आपके मुख्यमंत्री जी जो हैं वो शपथ ग्रहण का भी समारोह हो जाएगा, वो अपना पद भी संभाल लेंगे और इसके बाद ही आपका जो रिजल्ट है, इसके बाद ही जो आपका रिजल्ट है वो यहाँ पर अनाउंस किया जाएगा, ठीक है ना।
इसके इसमें कई कैटेगरी के पद हैं जिस पर भर्ती होनी होनी है। इसके लिए एचएससी ने पिछले कई माह से लगातार कार्य किया है। आयोग ने इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर सरकार को पहले भी अपडेट दिया जा चुका है। आयोग द्वारा मुख्य सचिव को पत्र लिखकर भर्ती का रिजल्ट जारी करने की मांग की थी। इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर अभी तक 26 एग्जाम हो चुके हैं। नवंबर दिसंबर में संभव HSSC की कई की सीटी को लेकर भी तैयारियां चल रही है। यह नवंबर दिसंबर में होने की संभावना है, यानी कि नवंबर दिसंबर में हो सकता है सीईटी आपका। विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आचार संहिता लगी थी, जिस कारण प्रक्रिया को आगे बढ़ने में समय जो है वो यहाँ पर लगा था। सीईटी नवंबर दिसंबर में होने की संभावना ज़्यादा है। इसके बाद ही युवाओं के लिए और भी नौकरियों के दरवाजे खुल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर है पच्चीस हजार पदों के बाद और भी भर्ती करेगा आयोग। यहाँ पर कह रहा है कि आपका जो है पच्चीस हजार पदों पर भर्ती के बाद और भी भर्ती करेगा। इसके लिए आयोग सभी विभागों से डिमांड मांगेगा। अब भर्तियों के लिए चयन का कैलेंडर जारी किया जाएगा। जैसे एसएससी जारी करता है कैलेंडर आपके लिए, वैसे ही अब आपके लिए कैलेंडर जो है वो एचएससी भी जारी करेगा, जिससे कि आपको पता लग सके कि कौन सी वैकेंसी कब आने वाली है। एक कांग्रेसी नेता की शिकायत पर भारतीय चुनाव आयोग द्वारा विभिन्न भर्तियों के परिणामों परिणामों पर रोक लगा दी गई थी। एचएससी ने गत माह मुख्य सचिव को पत्र लिखा था। चुनाव के दौरान भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगाने का मामला सत्ता पक्ष विपक्ष के बीच खूब उठा था। सत्ता पक्ष का आरोप था कि कांग्रेस भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगवा रही है, ठीक है। और परीक्षा केंद्रों पर दिव्यांग उम्मीदवार उम्मीदवारों का भी विशेष ध्यान रखा जाएगा। सो ये पूरी की पूरी आज की जो है एक न्यूज है, नेशनल टॉप न्यूज पेपर की न्यूज है। और वहां पर स्पष्ट यहां पर भी कहा गया है कि नायब सिंह सैनी जी ने कहा था कि जैसे ही वो शपथ लेंगे उनके साथ पहली कलम में वो नौकरी देंगे। तो जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था, 12 तारीख का प्रोग्राम सेट रखा था, लेकिन शायद मोदी जी को वहां पर काम है, तो 15 अक्टूबर का शपथ ग्रहण कार्यक्रम रखा गया है। और उम्मीद ये है 15 तारीख के बाद ही आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिले। जैसी मुझे ये जितनी भी चीज़ें जो मैंने कल भी अपने एक्सपीरियंस के बेस पर बताई थी और आज भी आपको एक न्यूज़ हेडलाइंस के बेस पर बता रहा हूँ, दोनों बातें मैच यहाँ पर कर रही हैं सारी चीज़ें। अब आप बताना कमेंट बॉक्स में आपको क्या लगता है आपका रिजल्ट कब तक आएगा। और जितने भी ये जो अंधभक्त बन रहे हैं, जो बातों पर जो मन में आया वो बोल देते हैं, उन पर यकीन कर लेते हैं। वहाँ पर भी आप थोड़ा सा सोचा सोचें और उसके बाद ही आप वो कहते हैं ना, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें कि आपके साथ कहीं कोई गेम तो नहीं खेला जा रहा, बार बार एक ही चीज़ बताकर सेम इन्फॉर्मेशन को रिपीट कर कर कहीं आपको ट्रिगर तो नहीं किया जा रहा। इन चीज़ों को भी आप ध्यान रखें क्योंकि आपका टाइम बहुत कीमती है। आपको बार बार अगर गलत न्यूज़ देकर एक ही न्यूज़ को अलग अलग थालियों में परोसी जाता है तो उससे आपका टाइम वेस्ट भी होता है और आप अपना जो टाइम है कहीं और इन्वेस्ट कर सकते हो, वो भी यहाँ पर आपका टाइम जो है वो टोटली यहाँ पर वेस्टेज है, ठीक है। सो इस चीज़ को ध्यान रखें और आपका जो रिजल्ट है वो एज पर मुझे ऐसा लग रहा है कि शपथ ग्रहण के बाद ही आपको जो रिजल्ट है वो जारी यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। सो फिलहाल इतना ही, थैंक यू सो मच, नमस्कार।